नीट 2024 की जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है वो जारी हो गई है और आप सभी के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होने जा रहे हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में और जो भी जानकारी होगी वो आपको, जो भी इंपॉर्टेंट होगी वो आगे की वीडियो से मिलती रहेंगी। जैसे ही बच्चों के कमेंट्स होते हैं जिस हिसाब से, उस हिसाब से आपको जानकारी मिलेगी। तो इस वीडियो में हम देखते हैं कि इंपॉर्टेंट डेट्स क्या होने जा रही हैं, यानी कि नौ तारीख से आपके जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं। आज दस तारीख हो गई है, यानी कल को फॉर्म आ गए थे, लेकिन जो जानकारी है वो कल रात के आसपास आई है। और अब आप फॉर्म स्टार्ट कर सकते हैं। थोड़े दिन रुक जाना, चार पाँच दिन के बाद जब थोड़ी सी साइट वगैरह अच्छे से वर्क कर लेगी, उसके बाद आप फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट करें। लास्ट तारीख नौ मार्च की, यानी कि एक महीने का समय आपको दिया गया है, शाम के पाँच बजे तक आप फॉर्म भर पाएंगे। ये लास्ट डेट है जिसके थ्रू आप फॉर्म भर सकते हैं। जो एग्ज़ाम होगा वो होगा पाँच मई को। फ़ीस की बात कर लें तो फ़ीस जो है वो जनरल और एनआरआई के लिए सत्रह सौ रुपये है। जो ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे हैं और ओबीसी एनसीएल के हैं उनके लिए सोलह सौ रुपये, और जो एससी एसटी और थर्ड जेंडर से बिलोंग करते हैं उनके लिए हज़ार रुपये, ठीक है। जो एग्ज़ाम पेपर होगा वो दो सौ मिनट का होगा, तीन घंटे बीस मिनट का, दो बजे से लेके पाँच बीस तक का समय यहाँ पे दिया हुआ है। और जो रिज़ल्ट होगा वो फोर्टीन जून यानी कि चौदह जून को अनाउंस कर दिया जाएगा एनटीए के द्वारा। तो फॉर्म कैसे फिलअप करना है, फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, आप उस पर सीधा जाएंगे तो आपको पूरा पेज मिल जाएगा। वहाँ पे आपको क्लिक करना होगा न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे। न्यू पे आप जैसे क्लिक करेंगे आपको बुलेटिन आप पूरी डाउनलोड कर सकते हैं। ये पीडीएफ आप वहाँ से डाउनलोड कर लेंगे, या फिर ये पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर लेना, तो उसको पढ़ सकते हैं आप, ठीक है। और उसके बाद जब आप डाउनलोड कर लेंगे पीडीएफ को तो वहाँ से फिर आपको टिक लगा के आके फॉर्म फिलअप करने जो प्रोसीजर होता है उसको स्टार्ट कर देना है। बाकी इसमें जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होते हैं, कैसे फॉर्म फिलअप होगा, ठीक है, क्या क्या चीज़ें हैं, सिलेबस क्या है, वो सब आई थिंक इसमें आ, इसमें मेंशन होगा आपके लिए, ठीक। कितने आ, जो सिटीज़ हैं वो कौन कौन सी होंगी, कहाँ कहाँ पे, और ये कोड का बहुत ध्यान रखना है आपको, ठीक है। इस बारे में भी अगर बच्चों कमेंट्स आते हैं तो वीडियोस बना दी जाएंगी कि कोड्स कौन से, किसको कौन सा कोड फिल करना होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जिनको नहीं पता तो पहले आप अपना कोड ज़रूर सर्च कर लें कि आपको कौन से कोड से फॉर्म भरना है, ठीक है, क्योंकि अलग अलग मान लो डी फार्मा कर रखा है, जो फार्मेसी के बच्चे हैं उनके लिए अलग कोड होता है, जो ट्वेल्थ पास जिन्होंने जस्ट किया है उनके लिए अलग कोड है, जो ड्रॉपर्स बच्चे हैं उनके लिए अलग कोड है। तो ऐसे सबके लिए अलग अलग कोड्स बनाए गए हैं नीट के अंदर, ठीक है, नीट फॉर्म के अंदर। तो ये है, और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको बता रखा है क्या क्या है, ठीक है, वो सब चीज़ें हैं। तो आई होप इस चीज़ आपको समझ आ गई। जो आपके डाउट हो कमेंट कीजिएगा, उसके अनुसार जो भी जानकारी होगी वो आपको मिलती रहेगी। और टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन करें। Telegram group में आपको सारी जानकारी मिल जाएगी, जो भी आपको डाउट्स होते हैं उसमें आप पूछ पाएंगे। और आपको कॉल कोई डाउट है तो कॉल भी कर सकते हैं। कॉल करने के लिए कॉलीफॉर ऐप का लिंक दिया, कॉलीफॉर ऐप का प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, लिंक दे रखा है। और कॉलीफॉर ऐप डाउनलोड करने के बाद वहाँ पे आपको आईडी सर्च करनी है, VIBGYOR classes at C M four I D लिखी हुई है। जैसे हम वो सर्च करेंगे आपको प्रोफाइल मिल जाएगी, वहाँ से आप कॉल करके भी डाउट पूछ पाएंगे। Thank you so much.